हेई everyone आप सभी को मेरी तरफ से happy happy diwali और इस diwali में मैं लेके आई हूँ आपके लिए south इंडिया की very tasty super delicious ribbon murucku जो खाने में बहुत tasty होती है crunchy होती है crispy होती है और ये बच्चों बढ़ो सभी को बहुत पसंद आता है और तेभारों में ये बनाया जाता है और इस पार इस दिवाली में ये बनाईए अपनी फैमिली को केलाईए अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब और से कीजिए Hey everyone, welcome back to my new vlog में आपका हार्दिक स्वागत है I hope आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे और मैं बना जा रही हूँ Ribbon Murukku जिसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है दो कटोरी चावल का आटा यह आपको कहीं भी अवेलिबल मिल जाता है और यहाँ पे अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक कटोरी बेसन और अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चमच काली मिच का पाउडर और नमक एक चमच आप अपने स्वादान सा ले सकते हैं और एक बड़ा चमच यहाँ पे ने मेल्ट किया हुआ बटर लिया है और एक चमच मेने यहाँ पर खाने वाला टे लिया है और एक चमच यहाँ पे मैं ने लार मिच पाउडर लिया है और अब मैं इससे बिल्कुल अच्छी तरह से मिला दोगी ताकि और नमक और बटर चावल सब एक दूसरे से अच्छी तरह से मिल जाए और थोड़ा थोड़ा पाई डाल कर यहां पर में एक सॉफ्ट डो बना लूँगी चावल का आटा है तो पानी थोड़ा खीषता है तो बस अब एसे अच्छे तासे आटा गूत लेंगे बिल्कूल नॉर्मल आटा जैसे सॉफ्ट राता होता है और इसे पाच मिट के रस के ल और अब मैं इसे धकल लगा दूँगी और यहां पर मैंने और पहले से लो मीडियम हीट पे गरम कर रखा है और मैं डाल दूँगी और यहां पर एक तरह से धीमे आचे पका लेंगे और फिर इसे हम पलट देंगे और बस यह से करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक हम इस और दूसरी तरह से भी हम इसको गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे तेज करेंगे तो जल जाएगा बस देखिए यहां मेरा भी दूसरा डिबन त्यार हो चुका है मुरुक को और मैं इसे कर दी है प्लेटिंग दे देखिए और अब मैं इसे टेस करती हूँ कैसा है और यहां पे मैंने इसे दिया है और इसे सेयुरियस ने क्या बतां बहुत क्रश्ची यार बहुत बहुत टेस्टी है सचीज से आप चाय के साथ खहेंगे रोट मज़ाएगा बहुत इंजओंगे देवाली में बनाईए अधियो कीजिए और आप सभी को मेरी तरह से हैपी